भले ही दिल्ली विधान सभा चुनाव खत्म हो चुका आखे लेकिन दिल्ली चुनाव प्रचार से चलाती की बयानबाजी का दौर हरियाना में अभी भी जारी है एक बार फिर से हरियाना के कैबिनेट मंत्री अनिलविज ने कॉंग्रेस की नेताओं को आड़े हाथ लिया आखे क्या कुछ को कह रहे हैं चलिए आपको में सुनवाएं के उनको शर्म नहीं आती अपना घर नहीं देख रहे हैं दूसरों पर टिप नहीं कर रहे हैं हरियाना के कैबिनेट मंत्री अनिलविज नवातों के जर्ये कॉंग्रेस पार्ट Tea और उनके नेताओं को दिल्ली चुनाओं के नतीजे का आएना दिखाना चाते हैं दिल्ली विदान सवाच नौँ के नतीजे पर हर्याणा में वार पलट वार के सलसले के बीच डिपेंदर हुड़ा ने बीजेपी पर करारा ट्वीट वार किया ट्वीट में डिपेंदर हुड़ा ने कहा पड़ोसी राज्य दिल्ली में शांदार जीत पर अर्मिंद केज्रिवाल जी को बहुत बढ़ाई एवम शुब कामदाई द्रोवीकरन की राजनिती को नकारने के लिए दिल्ली की जुनटा को बढ़ाई हर्याना में हाफ दिल्ली में साफ अब पीट वोर छेडा गया तो इसका जवाब भी दिया जाना ही था और इसका कड़ा जवाब दिया हर्याना के कैबिनेट मंतरी अनिल विजने नहीं दिपेंदर हुड़ा को पहले अपनी हालत देखनी चाहिए दिल्ली में उस पर टिपनी करनी चाहिए जो जीरो जीरो है उसके बाद उसको किसी और पे टिपनी करने का अधिकार है निपेंदर हुड़ा से दो कड़म आगे बढ़ते हुए विजने कॉंग्रेस पर बरस्ते हुए आमादवी पार्टी के साथ अंडरग्राउंड गठबंदन तक के आरोप मर दिये आपके साथ कांग्रेस ने गठबंदन करके अंडरग्राउंड सारी वोटें आप पार्टी को डिलवाई है और कांग्रेस का जो वोट परसंट है दया वो के विल चार प्रतिशत रहा गया इससे पहले अनिल विजने दिल्ली में आमादवी पार्टी की जीत पर ये कहा था कि ये जीत मुफ्त खोरी की जीत है अब ऐसे में विज के इस बयान के बाद क्या पलटवार होता है ये भी देखना दिल्चस्प होगा खबरेवी तक के लिए अमबाला से कमल प्रीत सबरवाल की रिपोट झाल